Hello my dear students, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Free Maths Class में। फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में हम Class VI का पार्ट वन का fifth chapter that is Decimal Fraction, इस चैप्टर का Practice Set number 16 solve करने वाले हैं। एंड पिछले लेक्चर में हमने मल्टीप्लिकेशन ऑफ Decimal Fraction ये कंसेप्ट फिनिश किया था। तो अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो उसे आप ज़रूर देख लीजिए एंड उस लेक्चर के बेस पर ही हम आज ये Practice Set number 16 solve करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना एंड हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। तो फ्रेंड्स, चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, if 317 multiply by 45 is equal to 14,265, then 3.17 multiply by 4.5 is equal to how much. तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पर ऑलरेडी आपको मल्टीप्लिकेशन दिया है, आपको सिर्फ क्या करना है, इस सेकंड मल्टीप्लिकेशन का आंसर फाइंड आउट करना है। आप यहाँ पर डिजिट्स भी चेक करके देख सकते हो, डिजिट सेम है। यहाँ पर, यहाँ पर 317 है, यहाँ पर भी 317, then यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय 45 है, that is यहाँ पर भी 45 है। ओके, तो यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आपका आंसर यही आने वाला है, बट सिर्फ आपको ये डेसिमल पॉइंट वहाँ पर लगाना पड़ेगा। तो फर्स्टली हम यहाँ पर राइट करते हैं 317 multiply by 45 is equal to 14,265। Okay friends, ये मल्टीप्लिकेशन सॉल्व करने के बाद आपको क्या मिलेगा, 14,265। अब सेकेंड मल्टीप्लिकेशन जो हमें फाइंड आउट करना है वो है 3.17 मल्टीप्लाई बाय 4.5। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ये चेक करना है कि डेसिमल पॉइंट किस प्लेस पर आया है। अब ये मल्टीप्लिकेशन करने के बाद तो आंसर वही आएगा जैसे कि ये वाला था 14,265, बट हमें यहाँ पर डेसिमल पॉइंट देना है। तो आपको दोनों नंबर्स के डेसिमल पॉइंट को काउंट करना पड़ेगा। जितने डिजिट्स छोड़ने के बाद वो डेसिमल पॉइंट आया है उतने डिजिट्स आपको काउंट कर लेने हैं एंड उतने ही प्लेस पर आपको वो डेसिमल पॉइंट देना है। तो फर्स्ट नंबर that is 3.17, इसमें कितने डिजिट छोड़ने के बाद डेसिमल पॉइंट आया है, ये फर्स्ट डिजिट एंड ये सेकंड डिजिट छोड़ने के बाद आया है हमारा डेसिमल पॉइंट, यहाँ पर देख सकते हो। एंड फ्रेंड्स, आपको ये भी पता होगा हम डेसिमल पॉइंट को right hand side to left hand side count करते हैं या फिर उसे कंसिडर करते हैं। तो राइट हैंड साइड से यहाँ पर एक डिजिट छोड़ने के बाद then यहाँ पर सेकंड डिजिट छोड़ दिया हमने, सेकंड डिजिट छोड़ने के बाद आया है हमारा डेसिमल पॉइंट, सो यहाँ पर हम राइट करेंगे 2। ओके, ये फर्स्ट नंबर का हो गया, 2 डिजिट छोड़ने के बाद आया है हमारा डेसिमल पॉइंट। अब सेकंड नंबर में भी आपको डेसिमल पॉइंट दिया है। सेकंड नंबर में राइट हैंड साइड से आप देख सकते हो, राइट हैंड साइड से एक डिजिट छोड़ने के बाद आया है हमारा डेसिमल पॉइंट, तो यहाँ पर हम 1 राइट करेंगे। अब ये जो 2 एंड 1 है इनकी टोटल कर लेंगे। इनकी टोटल क्या होती है, 3 होती है। फ्रेंड्स, फर्स्ट नंबर में 2 डिजिट छोड़ने के बाद हमारा डेसिमल पॉइंट आया है एंड सेकंड नंबर में वन डिजिट छोड़ने के बाद हमारा डेसिमल पॉइंट आया है। हमें इनका मल्टीप्लिकेशन करना है। ओके, तो फ्रेंड्स आपको क्या करना पड़ेगा, जो डेसिमल पॉइंट फर्स्ट नंबर में आया था उसे एंड जो सेकंड नंबर में आया था उसे ऐड करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स जो एडिशन आएगा उस पर आपको वो डेसिमल पॉइंट आंसर में लगाना है। तो राइट हैंड साइड से हमें कितने डिजिट छोड़ने हैं, यहाँ पर थ्री डिजिट। तो राइट हैंड साइड से काउंट करते हैं, ये फर्स्ट, देन ये सेकंड एंड ये थर्ड डिजिट। थर्ड डिजिट छोड़ने के बाद आया है हमारा decimal point. So friends our required answer is 14.265। ये जो मल्टीप्लिकेशन है वो सॉल्व करने के बाद आपको मिलेगा 14.265। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अब सेकेंड एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल भी उस टाइप का ही है। सेकेंड एग्जाम्पल में दिया है if 503 multiply by 217 is equal to one lakh nine thousand one hundred and fifty one, then 5.03 multiply by 2.17 is equal to how much. अब यहाँ पर डिजिट्स भी आप देख सकते हो, डिजिट्स वही है, यहाँ पर 503 है, यहाँ पर भी 503 है, देन यहाँ पर उसके मल्टीप्लाई में क्या है 217 एंड यहाँ पर भी है 217। तो मल्टीप्लिकेशन वही आएगा, सिर्फ आपको डेसिमल प्लेस या फिर डेसिमल पॉइंट यहाँ पर देना है। तो फर्स्टली हमें जो गिवन दिया है उसे हम राइट करते हैं, that is 503 multiply by 217। तो ये मल्टीप्लिकेशन करने के बाद हमें आंसर क्या मिलेगा, one lakh nine thousand one hundred and fifty one. अब हमें ये सेकंड वाला फाइंड आउट करना है, that is 5.03 multiply by 2.17। तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, डेसिमल पॉइंट जितने डिजिट छोड़ने के बाद आए हैं उतने काउंट करने पड़ेंगे। तो आंसर तो वही आएगा जितना कि ये वाला था, that is one lakh nine thousand one hundred and fifty one, यही हमारा आंसर आने वाला है, बट हमें यहाँ पर डेसिमल पॉइंट देना है। तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर हम कंसिडर कर सकते हैं। फर्स्ट नंबर में क्या है, 5.03 है ये first number. Right hand side से हम डेसिमल प्लेस को या फिर डेसिमल पॉइंट को कंसिडर करते हैं, तो राइट हैंड साइड से ये फर्स्ट डिजिट हो गया एंड ये सेकंड डिजिट हो गया। सो टू डिजिट छोड़ने के बाद आया है हमारा decimal point and second number में। अब सेकंड नंबर में क्या है, यहाँ पर एक एंड ये दो, दैट इज दो नंबर्स छोड़ने के बाद आया है हमारा डेसिमल पॉइंट। सो यहाँ पर टू राइट करेंगे एंड ये एडिशन करना है आपको हमेशा। ओके, ये ऐड करने के बाद जो नंबर आएगा उतने प्लेस पर आपको आंसर में डेसिमल पॉइंट देना है। तो आंसर क्या आया है, one lakh nine thousand one hundred and fifty one. तो राइट हैंड साइड से हम काउंट करते हैं, एक डिजिट छोड़ देना है, then second digit, third digit and ये फोर्थ डिजिट। फोर्थ डिजिट छोड़ने हैं आपको एंड यहाँ पर लगाना है decimal point. So friends our required answer is 10.9151। तो यहाँ पर हमने ये सेकंड एग्जाम्पल भी अच्छे से समझ लिया है, आपको इजीली समझ में आया होगा, ये बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है।
हमने पिछले लेक्चर में अच्छे से स्टडी किया था। अगर आपने पिछला लेक्चर नहीं देखा है तो मैं आपको फिर से रिक्वेस्ट करती हूँ, वो लेक्चर आप जरूर देख लेना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। अब थर्ड क्वेश्चन में क्या है, मल्टीप्लाई करना है आपको एंड यहाँ पर उसमें फर्स्ट सब क्वेश्चन दिया है। ओके, थर्ड सब क्वेश्चन का फर्स्ट सब क्वेश्चन है 2.7 मल्टीप्लाई बाय 1.4। अब फ्रेंड्स ये जो मल्टीप्लिकेशन है वो हम डायरेक्टली सॉल्व करेंगे without considering decimal point, that is decimal point को इग्नोर करना है हमें एंड आंसर फाइंड आउट करना है। तो जैसे आप नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन करते हो वैसे ही आपको ये मल्टीप्लिकेशन करना है, बट लास्ट में उसे डेसिमल पॉइंट हमेशा देना ही है, because इक्वेशन में भी हमें डेसिमल पॉइंट दिया है इसलिए आपको आंसर में भी उसे देना पड़ता है। तो यहाँ पर ये मल्टीप्लिकेशन करते हैं, 4 मल्टीप्लाई बाय 7 मीन्स 28 होते हैं। सो 28 का unit digit 8 here, here 2 carries, then 4 to ज़ा 8 एंड 8 प्लस दिस कैरी 2 मीन्स 10 होते हैं। तो यहाँ पर ये फर्स्ट मल्टीप्लिकेशन कंप्लीट हो गया 4 का 7 एंड 2 के साथ। अब यहाँ पर एडिशन का साइन यहाँ पर ऑटोमेटिकली 0 आ जाता है। अब 1 से 7 एंड 2 को मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पर 1 मल्टीप्लाई बाय 7 मीन्स 7, then 1 multiply by 2 means 2। तो फ्रेंड्स अब ये ऐड करते हैं तो फ्रेंड्स हमारा रिक्वायर्ड आंसर हमें यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये एडिशन करते हैं, 8 प्लस 0 मीन्स 8, 0 प्लस 7 मीन्स 7, then 1 प्लस 2 मीन्स 3। तो एडिशन क्या है हमारा 378 आया है। अब यहाँ पर हमें डेसिमल पॉइंट देना है, इसलिए आपको फिर से नंबर्स देखने पड़ेंगे। फर्स्ट नंबर दिया है 2.7। अब 2.7 में राइट हैंड साइड से हम काउंट करते हैं, राइट हैंड साइड से एक डिजिट छोड़ने के बाद हमारा डेसिमल पॉइंट आया है। सो यहाँ पर 1 कंसिडर करते हैं एंड सेकंड नंबर में भी एक डिजिट छोड़ने के बाद डेसिमल पॉइंट आया है राइट हैंड साइड से, तो यहाँ पर 1 प्लस 1 कर देंगे 2 होंगे। तो फ्रेंड्स हमारा जो आंसर आया है उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, राइट हैंड साइड से दो डिजिट छोड़ने के बाद डेसिमल पॉइंट ड्रॉ करना पड़ेगा। तो आंसर क्या है, 378 है। यहाँ पर ये first digit right hand side से छोड़ देते हैं, ये सेकंड डिजिट भी छोड़ देते हैं एंड यहाँ पर आएगा हमारा decimal point. So our required answer is 3.78। तो मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसे लाइक एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी मत भूलिए। तो फ्रेंड्स अब चलते हैं सेकंड सब क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर सेकंड सब क्वेश्चन आप अच्छे से देख सकते हो, 6.17 मल्टीप्लाई बाय 3.9 है। तो यहाँ पर ये 6.17 मल्टीप्लाई बाय 3.9। अब जैसे नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन करते हो आप वैसे ही आपको ये मल्टीप्लाई करना है। हियर नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री होते हैं, सो 63 का unit digit 3 here, here 6 carries, then nine one ज़ा नाइन, नाइन प्लस सिक्स मीन्स 15 होते हैं ना। सो 15 का unit digit 5 here, here 1 carry, then nine six ज़ा fifty four and fifty four plus this carry one में फिफ्टी फाइव होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने इस नाइन को सेवन वन एंड सिक्स के साथ मल्टीप्लाई कर लिया है। अब थ्री का करना है, तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली जीरो आ जाएगा। Then three multiply by seven means twenty one होते हैं। सो ट्वेंटी वन का, सो फ्रेंड्स ट्वेंटी वन का unit digit one here, here two carries, then three one ज़ा three plus this carry two means five होंगे। ओके, ये कैरीज किसके थे, नाइन के थे। अब हमें थ्री के कैरीज कंसिडर करने हैं। यहाँ पर थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन होंगे। सो यहाँ पर आएगा हमारा carry and then three one ज़ा three plus this carry two means five होंगे। Then nextly three six ज़ा एटीन होते हैं, ये तो आपको ऑलरेडी पता है। तो ये जो एडिशन है वो हमें सॉल्व कर लेना है, तो हमें इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पर three plus zero means three, five plus one means six, five plus five means ten होते हैं। सो टेन का unit digit zero here, here one carry, then five plus eight means thirteen and thirteen plus this one means fourteen होते हैं। सो फोर्टीन का unit digit four here, here one carry, then one plus one means two. So friends हमारा मल्टीप्लिकेशन आया है twenty four thousand sixty three. अब हमें डेसिमल पॉइंट देना है, तो फर्स्ट नंबर में आप चेक करके देख सकते हो, राइट हैंड साइड से फर्स्ट एंड सेकंड नंबर छोड़ने के बाद आया हमारा डेसिमल पॉइंट। सो यहाँ पर टू डिजिट छोड़ने के बाद decimal point and second number में एक डिजिट छोड़ने के बाद डेसिमल पॉइंट। सो टोटल क्या होगा इसका थ्री। सो थ्री डिजिट छोड़ने के बाद हमारा डेसिमल पॉइंट आना चाहिए हमारे आंसर में। तो राइट हैंड साइड से चेक करते हैं, first second third digit, three digit हमने छोड़ दिए, यहाँ पर आएगा हमारा decimal point. So friends our required answer is twenty four point zero six three. तो मुझे उम्मीद है आपको ये भी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सब क्वेश्चन की ओर, that is sub question number three. Friends अभी अभी हमने क्वेश्चन नंबर थ्री के टू सब क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। अब हम रिमेनिंग टू क्वेश्चन यहाँ पर फास्टली सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर थर्ड सब क्वेश्चन आप देख सकते हो zero point five seven multiply by two है। तो ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर सेकंड नंबर आपको डेसिमल पॉइंट वाला नहीं दिया है। तो यहाँ पर टू सेवन ज़ा फोर्टीन होते हैं, सो फोर्टीन का unit digit four here, here one carry, and two five ज़ा ten and ten plus this carry one means eleven होते हैं। सो इलेवन का unit digit one here, here one carry, then two zero ज़ा zero, zero plus this carry one means one होते हैं, है ना, जीरो प्लस वन मीन्स वन होंगे। अब हमें डेसिमल पॉइंट देना है फ्रेंड्स। सो फर्स्ट नंबर में आप चेक करके देख सकते हो, राइट हैंड साइड से फर्स्ट एंड सेकंड नंबर छोड़ने के बाद हमारा डेसिमल पॉइंट आया है। सो टू डिजिट छोड़ने के बाद आया है हमारा decimal point and second number में आप देख सकते हो यहाँ पर डेसिमल पॉइंट ही नहीं दिया है, तो यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है। टू डिजिट छोड़ने के बाद हमारा डेसिमल पॉइंट आना चाहिए हमारे आंसर में। तो फ्रेंड्स अब देखते हैं आंसर में यहाँ पर फर्स्ट एंड सेकंड डिजिट छोड़ने के बाद डेसिमल पॉइंट आएगा।
यहाँ पर आएगा हमारा decimal point. So friends our required answer is 1.14। Third question भी हमने अच्छे से सॉल्व कर लिया है। अब बढ़ते हैं फोर्थ सब क्वेश्चन की तरफ। ये हमारा लास्ट सब क्वेश्चन है, ये भी बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर आपको क्या करना है, 5.04 एंड 0.7 का मल्टीप्लिकेशन करना है। तो यहाँ पर सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट होते हैं। सो फ्रेंड्स 28 का unit digit 8 here, here 2 carries, then seven zero ज़ा zero and zero plus this carry two means 2 होते हैं। देन सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव होते हैं, ये तो आपको पता है। देन यहाँ पर एडिशन का साइन, यहाँ पर 0 आ जाएगा। अब इस 0 को हम इस हम इन सभी नंबर्स के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर 0 मल्टीप्लाई बाय 4 में 0, 0 मल्टीप्लाई बाय 0 में 0, then 0 multiply by 5 में 0। अब ये एडिशन कर लेंगे तो हमें मिल जाएगा 3528, है ना। 0 में ऐड करने के बाद वही नंबर्स मिलेंगे। अब यहाँ पर डेसिमल पॉइंट आपको देना है, तो फर्स्ट नंबर में चेक करके देख सकते हो, फर्स्ट नंबर में क्या दिया है, 5.04 है। राइट हैंड साइड से दो डिजिट छोड़ने के बाद हमारा डेसिमल पॉइंट आया है, सो यहाँ पर 2 राइट कर देंगे। एंड सेकंड नंबर में आप देख सकते हो, सेकंड नंबर में एक डिजिट छोड़ने के बाद हमारा डेसिमल पॉइंट आया है, सो इसका टोटल क्या होगा, 3 होगा। सो फ्रेंड्स हमें यहाँ पर आंसर में 3 डिजिट छोड़ने के बाद डेसिमल पॉइंट को ड्रॉ करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर राइट हैंड साइड से चेक करते हैं, ये first digit, second digit and ये थर्ड डिजिट। यहाँ पर आएगा हमारा decimal point. So friends our required answer is 3.528। This is our answer of question number 4। अब ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हम सीखने वाले हैं अब, है ना। ये वर्ड प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा आपको। यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन क्या है, Virendra bought 18 bags of rice, each bag weighing 5.250 kg. How much rice did he buy all together? If the rice cost 42 rupees per kg, how much did he pay for it? Virendra नाम का जो लड़का है उसने राइस के 18 बैग्स खरीदे हैं। Okay, Virendra bought 18 bags of rice. यहाँ पर हम सर्कल करके देखते हैं। Okay, 18 bags of rice, each bag weighing 5.250 kg. That is friends यहाँ पर एक बैग का वेट दिया है हमें, वो है सवा पाँच kilo, that is 5.250 kg। Then इसके बाद हमें ये पूछा है कि उसने कुल मिलकर कितना राइस यहाँ पर खरीदा है, कितने चावल उसने खरीदे हैं, वो हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। एंड अगर एक केजी राइस की कॉस्ट 42 रुपीज़ है तो उसे शॉपकीपर को कितने पैसे देने पड़ेंगे, ये भी हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए हम फर्स्टली क्या सॉल्व करेंगे, how much rice did he bought all together. तो यहाँ पर Total bags bought, total bags कितने खरीदे उसने, 18 बैग्स खरीदे हैं। एंड यहाँ पर दिया है वेट ऑफ वन बैग, एक बैग की वेट क्या दी है, 5.250 केजी दी है, है ना। तो फ्रेंड्स हमें यहाँ पर ये फाइंड आउट करना है कि वीरेंद्र ने यहाँ पर कितने केजी ऑफ राइस खरीदे हैं सभी मिलकर, है ना। तो यहाँ पर 18 बैग्स हमें दिए हैं, ऐसे बैग्स हम कंसिडर कर सकते हैं, ये first, second, third, fourth and so on. एक बैग की कीमत दी है 5.250 केजी, देन सेकेंड बैग की भी कितनी होगी 5.250, देन थर्ड बैग की भी होगी 5.250 केजी, है ना। ऐसे करके कुल मिलाकर 18 बैग्स आपको कंसिडर करने हैं। ओके, बट फ्रेंड्स ये जो एडिशन है वो करते करते आप बहुत ही थक जाओगे, तो आपको सिर्फ दिमाग लगाना है। यहाँ पर कुल मिलाकर 18 बैग्स उसने खरीदे हैं एंड एक बैग की कीमत है 5.250 केजी या फिर वेट है 5.250 केजी, उसका वेट दिया है। एक बैग का वेट 5.250 केजी एंड टोटल बैग्स है 18। तो हमें टोटल 18 बैग्स का वेट यहाँ पर फाइंड आउट करना है। एक बैग की वेट तो दी है 5.250 केजी, सो हम यहाँ पर टोटल वेट फाइंड आउट कर सकते हैं, है ना। टोटल वेट ऑफ 18 बैग्स, तो 18 बैग्स की वेट फाइंड आउट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 18 multiply by weight of one bag. अगर हम बैग्स के साथ उसका वेट मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें टोटल 18 बैग्स का वेट मिल जाएगा, है ना। तो यहाँ पर हम weight of one bag write करते हैं। ये 18 क्या है, टोटल बैग्स बॉट है, है ना। तो यहाँ पर 18 मल्टीप्लाई बाय एक बैग का वेट है 5.250, तो हमें ये मल्टीप्लिकेशन सॉल्व करना पड़ेगा। हम इसे साइड में सॉल्व करते हैं, यहाँ पर जगह नहीं है। तो यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन क्या सॉल्व करना है आपको, 5.250 मल्टीप्लाई बाय 18। तो यहाँ पर सॉल्व करते हैं 5.250 मल्टीप्लाई बाय 18। तो यहाँ पर 8 मल्टीप्लाई बाय 0 में 0, then 8 मल्टीप्लाई बाय 5 में 40 होते हैं। सो 40 का unit digit 0 here, here 4 carries. Then 8 multiply by 2 में 16 प्लस दिस कैरी 4 में 20 होते हैं। सो 20 का unit digit 0 here, here 2 carries. Then 8 5 जा 40 and 40 plus this carry 2 में 42 होते हैं। अब 8 के साथ इन सभी का मल्टीप्लिकेशन हो चुका है, 8 को साइड में रख देना है, ये कैरीज भी हम कट कर लेते हैं। अब 1 के साथ ऊपर वाले नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, यहाँ पर ऑटोमेटिकली 0 आ जाएगा। Then 1 multiply by 0 means 0, 1 multiply by 5 means 5, 1 multiply by 2 means 2, 1 multiply by 5 means 5। Okay, अब ये एडिशन कर लेते हैं हम। 0 प्लस 0 means 0, 0 plus 0 means 0, 0 plus 5 means 5, then 2 plus 2 means 4, 4 plus 5 means 9 होते हैं। तो ये जो वेट है वो होगा 18 बैग्स का वेट। अब यहाँ पर आप डेसिमल पॉइंट भी देख सकते हो, यहाँ पर डेसिमल पॉइंट दिया है 5 के बाद, that is right hand side से first second and third digit छोड़ने के बाद हमारा डेसिमल पॉइंट आया है। सो थ्री डिजिट छोड़ने के बाद ही आपको आंसर में भी डेसिमल पॉइंट देना पड़ेगा। सेकंड नंबर में डेसिमल पॉइंट नहीं है इसलिए इसकी कोई भी दिक्कत नहीं होगी। राइट हैंड साइड से काउंट करते हैं, first second and third digit छोड़ने के बाद आना चाहिए डेसिमल पॉइंट। सो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा मल्टीप्लिकेशन क्या आएगा, 94.500, that is total 18 bags का वेट क्या आएगा, 94.500 केजी, है ना। इसका ही मीनिंग क्या होगा, 94 एंड हाफ के जी, है ना। ये 500 के जी है, 1 के जी की वैल्यू क्या होती है, 1000 ग्राम्स होती है, तो 500 ग्राम्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन अपॉन टू के जी हो जाएगी। ओके, ये भी आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो यहाँ पर 94.500 के जी राइस वीरेंद्र ने खरीदा है। अब हमें फ्रेंड्स हमने क्या किया, ये फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर लिया है, यहाँ पर फर्स्ट लिखते हैं हम। अब सेकेंडली हमें क्या सॉल्व करना है, if the rice cost 42 rupees पर K G, how much did he pay for it. That is अगर चावल की कीमत है 42 रुपीज़ पर के जी, एक के जी चावल के लिए कीमत है 42 रुपीज़, तो वीरेंद्र को शॉपकीपर को कितने पैसे देने पड़ेंगे यह हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर टोटल राइस बॉट लिखते हैं। Okay, total rice bought means 94.500 KG, ये टोटल राइस उसने खरीदा है। ओके, एंड हमें क्या दिया है, cost of 1 KG rice is equal to 42 rupees. एक के जी राइस की कीमत है 42 रुपीज़, तो 94.500 केजी राइस की वैल्यू क्या हो जाएगी, 94.500 मल्टीप्लाई बाय 42, जैसे कि हमने यहाँ पर फर्स्ट सब क्वेश्चन में किया था। तो यहाँ पर हमें क्या फाइंड आउट करना है, total cost of rice. Total cost of rice find out करने के लिए हम किसका किसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे, total rice bought multiply by cost of 1 KG rice. Okay, यहाँ पर टोटल राइस कितना खरीदा उसने, 94.500 multiply by its cost, that is उसकी कॉस्ट क्या है, 42 रुपीज़ है। तो हमें यहाँ पर टोटल कॉस्ट ऑफ राइस मिल जाएगी, दैट इज वीरेंद्र को उतने पैसे देने पड़ेंगे शॉपकीपर को। तो ये मल्टीप्लिकेशन हम ऊपर सॉल्व करते हैं, यहाँ पर जगह नहीं है, है ना। तो यहाँ पर 94.500 मल्टीप्लाई बाय 42 करना है, ध्यान में रखिए 94.500 मल्टीप्लाई बाय 42।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये मल्टीप्लिकेशन हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पर टू जीरो ज़ार जीरो होते हैं, टू जीरो ज़ार जीरो, टू फाइव ज़ार टेन होते हैं, सो टेन का unit digit zero here, here one carry, then two four ज़ार eight and eight plus this carry one means nine होते हैं, देन टू नाइन ज़ार एटीन होते हैं। तो यहाँ पर ये टू के साथ इन डिजिट्स का मल्टीप्लिकेशन हो चुका है। अब फोर के साथ इनका मल्टीप्लिकेशन करना है, तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली जीरो आ जाएगा। Then four multiply by zero means zero, four multiply by zero means also zero, then four multiply by five means twenty होते हैं, सो ट्वेंटी का unit digit zero here, here two carry, then four four जा कितने होते हैं sixteen, and sixteen plus two means eighteen होते हैं ना। सो एटीन का unit digit eight here, here one carry, यहाँ पर ये कैरी आपको नहीं लिखना है, वो, वो टू का कैरी था। अब फोर का नाइन के साथ मल्टीप्लिकेशन करते हैं, सो फोर नाइन ज़ा thirty six and thirty six plus this carry one means thirty seven होते हैं। यहाँ पर थोड़ी सी गड़बड़ हो चुकी है, मैं इसे यहाँ पर राइट करती हूँ। यहाँ पर है one eight nine triple zero, then यहाँ पर एडिशन में है, यहाँ पर फोर जीरोज हैं, तो यहाँ पर वन टू थ्री, यहाँ पर फोर आएगा, ओके, ये इसके नीचे है। देन इसके बाद एट सेवन थ्री, यहाँ पर eight seven and three, okay. तो ये एडिशन सॉल्व करते हैं। यहाँ पर जीरो प्लस जीरो में जीरो, जीरो प्लस जीरो में जीरो, जीरो प्लस जीरो में zero, nine plus zero में nine, then eight plus eight में सिक्सटीन होते हैं, सो सिक्सटीन का unit digit six here, here one carry, then one plus seven में एट एंड एट प्लस वन में नाइन होते हैं। यहाँ पर कैरी नहीं आएगा, देन ये थ्री एज इट इज। तो फ्रेंड्स ये मल्टीप्लिकेशन हमने सॉल्व कर लिया है। अब हमें डेसिमल पॉइंट भी देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो डेसिमल पॉइंट कहाँ पर आया है, राइट हैंड साइड से first second and third number छोड़ने के बाद डेसिमल पॉइंट आए हैं। तो यहाँ पर first second and third number छोड़ देते हैं हम, यहाँ पर आएगा हमारा डेसिमल पॉइंट, ओके। तो हमारा आंसर क्या होगा, three thousand nine hundred and sixty nine होगा, बिकॉज हम डेसिमल पॉइंट के बाद वाले जीरोस कंसिडर नहीं करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम आंसर में राइट करते हैं three thousand nine hundred and sixty nine rupees, okay. तो वीरेंद्र को, शॉपकीपर को three thousand nine hundred and sixty nine rupees देने पड़ेंगे एटीन बैग्स ऑफ राइस खरीदने के लिए। तो मुझे उम्मीद है आपको ये भी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम लास्ट क्वेश्चन स्टडी करने वाले हैं और उसके बाद ये लेक्चर फिनिश हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अब हम इस प्रैक्टिस सेट का लास्ट क्वेश्चन स्टडी करने वाले हैं। लास्ट क्वेश्चन है, Vedika has 23.50 meters of cloth. She used it to make 5 curtains of equal size. If each curtain required 4 meter 25 centimeter to make, how much cloth is left over? तो वेदिका नाम की एक लड़की है, उसके पास 23.50 मीटर्स ऑफ क्लॉथ अभी है। देन वेदिका ने उस क्लॉथ का यूज़ फाइव कर्टन्स बनाने के लिए किया है। ओके, एंड उस फाइव कर्टन्स की साइज इक्वल है, यहाँ पर दिया है she use it to make five curtains of equal size. सभी फाइव कर्टन्स की साइज इक्वल है। If each curtain required four metre twenty five centimetre to make, how much cloth is left over. तो एक कर्टन को बनाने के लिए यहाँ पर four metre twenty five centimetre of cloth उसने यूज़ किया है। तो अभी कितना क्लॉथ बचा है वो हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो उसके पास अभी कितना क्लॉथ है, total quantity of cloth is equal to twenty three point five zero metre. अब इसका ही मीनिंग क्या होता है, twenty three metre and fifty centimetre होगा, बिकॉज ये जो फिफ्टी है वो डेसिमल पॉइंट के बाद है। अब वेदिका के पास अभी कितना क्लॉथ है पूरा मिलकर twenty three metre and fifty centimetre. Then उसने फाइव कर्टन्स बनाने के लिए इस क्लॉथ का यूज किया है एंड एक कर्टन की जो साइज है वो दी है हमें four metre twenty five centimetre. So यहाँ पर हम राइट करेंगे Vedika used four metre twenty five centimetre of cloth to make one curtain.
That is one curtain बनाने के लिए उसने 4 मीटर 25 सेंटीमीटर ऑफ क्लॉथ यूज़ किया है।
तो उसने टोटल कितने कर्टन्स बनाए हैं,
फाइव कर्टन्स बनाए हैं। अब एक कर्टन की वैल्यू यहाँ पर दी है, दैट इज एक कर्टन को बनाने के लिए 4 मीटर 25 सेंटीमीटर क्लॉथ उसने यूज़ किया था। तो फाइव कर्टन्स बनाने के लिए उसने कितना क्लॉथ यूज़ किया होगा ये हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर हम राइट करेंगे
to make five curtains Vedika used, that is
five curtains को बनाने के लिए वेदिका ने कितना क्लॉथ यहाँ पर यूज़ किया है ये हम यहाँ पर फाइंड आउट करने वाले हैं। सो यहाँ पर फाइव मल्टीप्लाई बाय हमें क्या करना पड़ेगा, फोर मीटर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर करना पड़ेगा। तो हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पर, फाइव कर्टन्स बनाने के लिए उसने कितना क्लॉथ यूज़ किया है वो हमें मिल जाएगा। एंड जो क्वांटिटी हमें यहाँ पर मिल जाएगी वो क्वांटिटी हम इस टोटल क्वांटिटी ऑफ क्लॉथ से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, दैट इज 23 मीटर 50 सेंटीमीटर से उसे सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमें मिलेगा रिमेनिंग क्लॉथ। ओके, तो यहाँ पर to make five curtains Vedika use five multiply by four metre twenty five centimetre of cloth, that is एक कर्टन को बनाने के लिए कीमत दी है five metre twenty five centimetre, that is cloth उसने एक कर्टन बनाने के लिए ये यूज़ किया था। एंड उसने टोटल कितने कर्टन्स बनाए हैं, फाइव कर्टन्स बनाए हैं। तो फ्रेंड्स फाइव कर्टन्स बनाने के लिए उसने five multiply by four metre twenty five centimetre of cloth use किया है। तो यहाँ पर फोर मीटर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर को हम कैसे राइट कर सकते हैं, फोर पॉइंट टू फाइव, है ना। फ्रेंड्स यहाँ पर ये मल्टीप्लिकेशन है, five multiply by four metre twenty five centimetre. So हमने क्या किया, इसे डेसिमल पॉइंट में कन्वर्ट कर लिया। यहाँ पर ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव जीरो था, सो ट्वेंटी थ्री के आगे आपको मीटर देना है एंड डेसिमल पॉइंट के बाद जो यूनिट्स आते हैं उसके बाद सेंटीमीटर। यहाँ पर भी मीटर है, यहाँ पर सेंटीमीटर है। सो फोर ये जो नंबर होगा वो डेसिमल पॉइंट के पहले एंड फोर के बाद लगेगा decimal point and decimal point के बाद आएगा two five, that is four point two five multiply by five करना है। तो ये मल्टीप्लिकेशन हम सॉल्व करते हैं। हियर फ्रेंड्स फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होते हैं, सो ट्वेंटी फाइव का any digit five here, here two carries, then five two ज़ा ten, ten plus this carry two means twelve होते हैं। सो ट्वेल्व का any digit two here, here one carry, then friends here five four ज़ा ट्वेंटी and plus one means twenty one, we add this carry to twenty, that is हमने यहाँ पर क्या किया, जो कैरी वन आया था उसमें five multiply by four that is twenty को ऐड कर दिया, twenty plus one means twenty one होते हैं। सो ये मल्टीप्लिकेशन हमें मिल गया है twenty one point two five metre होगा ये, है ना। एंड इसे हम कैसे राइट कर सकते हैं, twenty one metre twenty five centimetre. Decimal point के बाद वाले जो नंबर्स होते हैं उसके लास्ट में छोटा यूनिट लगाना है एंड डेसिमल पॉइंट के पहले जो नंबर्स आते हैं उनके बाद हमें हमेशा बड़ा यूनिट लगाना है। ओके, तो यहाँ पर ये जो ट्वेंटी वन है वो डेसिमल पॉइंट के पहले था इसलिए हमने यहाँ पर मीटर लगा दिया है एंड डेसिमल पॉइंट के बाद थे ट्वेंटी फाइव, सो हमने यहाँ पर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर ऐड किया है। तो फ्रेंड्स फाइव कर्टन्स बनाने के लिए वेदिका ने twenty one metre twenty five centimetre cloth का यूज किया है। तो फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, टोटल क्वांटिटी से ये क्वांटिटी सब्ट्रैक्ट करनी है, तो हमें क्या मिल जाएगी, remaining quantity of cloth. So यहाँ पर हम राइट करते हैं रिमेनिंग क्वांटिटी ऑफ क्लॉथ, या फिर हम यहाँ पर ऐसे भी राइट कर सकते हैं quantity of cloth left, that is quantity of cloth जितने बचे हैं वो हम यहाँ पर फाइंड आउट करने वाले हैं। सो हमें क्या करना पड़ेगा, टोटल क्वांटिटी जो वेदिक, वेदिका के पास थी उसमें से जो कर्टन्स के लिए यूज़ की हुई क्वांटिटी थी वो सब्ट्रैक्ट करनी पड़ेगी। तो टोटल क्वांटिटी क्या थी, ट्वेंटी थ्री मीटर फिफ्टी सेंटीमीटर थी। सो यहाँ पर हम राइट करेंगे फर्स्टली twenty three metre fifty centimetre, then इससे हमें क्या सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, फाइव कर्टन्स बनाने के लिए जो क्वांटिटी यूज़ की है उतनी, दैट इज़ यहाँ पर फाइव कर्टन्स बनाने के लिए twenty one metre and twenty five centimetre of cloth use किया है वेदिका ने। तो रिमेनिंग क्वांटिटी या फिर क्वांटिटी ऑफ क्लॉथ लेफ्ट हम सब्ट्रैक्ट करके ये फाइंड आउट कर लेंगे। ये सब्ट्रैक्शन का साइन है। सो ये सेंटीमीटर्स का सब्ट्रैक्शन करते हैं। टेन माइनस फाइव में फाइव होते हैं। यहाँ पर जीरो है, जीरो से हम फाइव को सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। सो जीरो की जगह हमने ये यहाँ पर सो सो फ्रेंड्स जीरो की जगह हमने यहाँ पर टेन राइट कर दिया है। अब ये टेन कहाँ से आया? ये कैरी यहाँ पर शिफ्ट करने के बाद दैट इज़ फाइव से हमने वन कैरी इसे दे दिया तो यहाँ पर बचेंगे four. Then four minus two means two होते हैं सो यहाँ पर बचेंगे ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। अब यहाँ पर metre as it is write कर देंगे ओके अब ये सब्ट्रैक्शन कर देंगे। यहाँ पर three minus one means two होते हैं, two minus two means zero होते हैं। तो फ्रेंड्स अब वेदिका के पास कितनी क्वांटिटी ऑफ क्लॉथ बची है? Two metre and twenty five centimetre of cloth ये क्वांटिटी वेदिका के पास बची हुई है। तो फ्रेंड्स हम लास्टली आंसर में राइट कर देंगे the quantity of cloth left is two metre twenty five centimetre और इसे हम कैसे राइट कर सकते हैं? Two point twenty five centimetre. यहाँ पर टू के बाद डेसिमल पॉइंट आएगा बिकॉज टू के बाद बिग यूनिट है एंड डेसिमल पॉइंट के बाद आएंगे two five, that is twenty five. So friends Vedika के पास अभी two point twenty five centimetre of cloth, centimetre नहीं यहाँ पर मीटर आएगा। वेदिका के पास अभी two point twenty five metre of cloth बचा हुआ है। ओके, तो वेदिका और भी क्लॉथ इसे यूज़ कर सकती है। यहाँ पर आपको हमेशा बिग यूनिट ही देना है, स्मॉल यूनिट नहीं देना है। जब हम डेसिमल पॉइंट में इसे कन्वर्ट करते हैं, that is metre and centimetres के फॉर्म में जो होता है उसे हम अगर डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, डेसिमल पॉइंट के फॉर्म में हम इसे राइट करते हैं, तब आपको हमेशा बिग यूनिट ही उसके लास्ट में देना है। दैट इज आंसर के लास्ट में हमेशा बिग यूनिट ही आएगा। ओके, स्मॉल यूनिट आपको राइट नहीं करना है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिवीजन ऑफ Decimal Fractions ये कंसेप्ट सीखने वाले हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करना एंड नेक्स्ट लेक्चर जरूर देखना। तो friends see you, thank you and have a nice day.